भारती नोसेना देश की सेन्य ताकत का बहुत ही एहम हिस्सा है ये देश की समुद्री सीमाओं की रक्षा में एहम भूम का निभाती है भारत के अंतराश्टी सम्मंधों को मजबूत करने में भी भारती नोसेना का एहम योगदान है भारती नोसेना की बहादुरी को सलाम करने के लिए हर साल देश में चार दिसम्मर को भारती नोसेना दिवस मनाया जाता है 1971 के भारत पाक युद्ध के दोरान इंडियन नेवी ने पाकिस्तान को घुटने टेकने पर मजबूर कर दिया था इस उपलब्धी की याद में चार दिसम्मर को भारती नोसेना जश्न मनाती है वरतमान में भारती नोसेना अपने विशाल काय और एडवांस फीचर से लैस युद्धक पोतूं सब मरीन्स के बलबूते दुनिया भर में चोथे इस्थान पर आती है नोसेना भारती सेना का सामुद्रिक अंग है जिसकी इस्थापना 1612 में हुई थी इस्थ इंडिया कंपनी ने अपने जहाजों की सुरक्षा के लिए इस्थ इंडिया कंपनी मेरिन की रूप में सेना गठित की थी जिसे बाद में रॉयल इंडियन नोसेना नाम दिया गया भारत की आजादी के बाद 1950 में नौसेना का गठन फिर से हुआ और इसे भारती नौसेना नाम दिया गया 4 दिसम्बर 1971 को आपरेशन ट्राइडेंट नाम से शुरू किये गया भियान में मिली काम्याबी की वज़े से ही हर साल 4 दिसम्बर को नौसेना दिवस मनाया जाता है भारती नौसेना के रूप में इसे एक असल रूप मिला 26 जनवरी 1950 को रॉयल इंडियन नेवी का नाम बदल कर भारती नौसेना कर दिया गया भारती नौसेना ने आजादी की रक्षा ही नहीं की बलकि आजादी हासिल करने में भी महत्व पूर्ण भूम का निभाई थी बारती हूर ने हे आजादी हूरती ने हैं नेओरा ने नौसेना कर दे decision